नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। झंझारपुर निर्मली की लाइन बंद पड़ी है और ऐसे में अब यहाँ पर अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन शुरू हो गया है। जहाँ दोस्तों तमुरिया स्टेशन पर लोगों के सब्र का बाँध टूट गया है और लोगों ने यहाँ पर धरना शुरू कर दिया है और अब यही उन्हें लगता है कि एकमात्र रास्ता है जिसकी जिससे वो रेलवे को जो है वो इसके लिए तैयार करा सकते हैं, अपनी मांगों को मनवा सकते हैं, क्योंकि लोगों के सामने अब धरना प्रदर्शन के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। तो ये तस्वीर आप देखिए किस तरह से वह धरना चल रहा है, स्टेशन पर शुरू हो गया है और ये अनिश्चितकालीन धरना है। इसमें कई लोग, स्थानीय लोग शामिल हुए हैं और क्षेत्रीय विकास समिति के तत्वावधान में ये धरना आयोजित किया जा रहा है, जिसमें आप साफ-साफ देख रहे हैं कि दरी लगा करके तमुरिया स्टेशन पर लोगों ने यहाँ पर धरना शुरू कर दिया है और रेलवे को अब जगाने का और अपनी मांगों को मनवाने का उन्हें यही रास्ता नज़र आ रहा है। तो झंझारपुर निर्मली की लाइन तैयार है, यहाँ तक कि तमुरिया में सीआरएस तक हो चुका है और पूरी लाइन तैयार हो चुकी है। बावजूद इसके पता नहीं रेलवे की मंशा क्या है। पहले बात हो रही थी कि अगस्त में ही शुरू हो जाएगा, लेकिन अगस्त भी चला गया, सितंबर भी जा रहा है और ऐसे में अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या इस साल होगा या अगले साल होगा या कंप्लीट इलेक्ट्रिफिकेशन के बाद होगा, जो कि इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो सकता है दिसंबर में हो कि अगले अगले साल मार्च में हो। ये समझ नहीं आ रहा कि आखिर पेंच फंसा है तो फंसा कहाँ है। कम से कम झंझारपुर वाली जो ट्रेन है उसको तमुरिया एक्सटेंड किया जा सकता था, क्योंकि तमुरिया और झंझारपुर के बीच लाइन बिल्कुल कंप्लीट है, सीआरएस भी हो चुका है, बावजूद इसके अब तक पूरा काम नहीं हो रहा। यह भी कहा जा रहा था कि पूरी लाइन एक साथ ही चालू होगी, लेकिन वो चालू कब होगी, पूरा साल निकलने को है। ऐसे में लोगों के सामने यही है कि अब ये धरना प्रदर्शन करें शांतिपूर्ण तरीके से। और देखिए ये हस्ताक्षर अभियान भी चलाया गया था, इसमें तमाम लोगों ने जो है इसमें सिग्नेचर किया है और ये हस्ताक्षर अभियान चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि लगातार ये मांग उठ रही है। आपको बता दें कि ये राहुल मंडल हैं जिन्होंने ये वीडियो शूट किया और इसके अलावा बिरजू ठाकुर ने भी कुछ वीडियो हम तक भेजे हैं, तो दोनों के सहयोग से ये वीडियो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। और ये मांग उठ रही है अब लगातार कि अब लोगों को आंदोलन के लिए विवश होना पड़ रहा है, धरना प्रदर्शन के लिए विवश होना पड़ रहा है और ये आ, ये आखिरी रास्ता ही है कि अब आम लोग उठ खड़े हुए हैं और स्थानीय लोग ही अब इस मांग को आगे ले जा रहे हैं। और ये मांग रेलवे के डीआरएम या जोनल ऑफिस तक ये जाए, रेलवे बोर्ड तक जाए कि आखिर इसमें देरी क्यों हो रही है और यहाँ के जो लोगों की मांग है, यहाँ के लोगों का जो वर्षों का जो सपना है या जो लोग परेशान हो रहे हैं, लोग बसों के सहारे, टेंपो के सहारे लोग इसमें हैं और बने बनाए स्टेशन को, बने बनाए रेलवे लाइन को नहीं चालू किया जा रहा है। ऐसे में लोगों का गुस्सा स्वाभाविक है और ये गुस्सा अब धरने के रूप में दिखाई दे रहा है। तो लोग अब धरना प्रदर्शन शुरू कर चुके हैं, तमुरिया से ये शुरुआत हो गई है। तो अब रेलवे को मानना ही पड़ेगा और जल्द से जल्द इस पर यहाँ से ट्रेन परिचालन शुरू करना होगा, क्योंकि अब तमुरिया उठ खड़ा हुआ है और न सिर्फ तमुरिया बल्कि पूरे क्षेत्र में रोष व्याप्त है, गुस्सा व्याप्त है कि आखिर रेलवे इस लाइन को चालू क्यों नहीं कर रहा है। और फेज़ वाइज कहा गया था पहले, लेकिन फिर बाद में हुआ कि इकट्ठे लाइन चालू की जाएगी आसनपुर को हॉल्ट से लेकर के झंझारपुर तक, लेकिन वो भी नहीं लाइन चालू हो पाई है। ऐसे में सवाल यही है कि आखिर इंतज़ार करें तो कितना, ये भी पता नहीं है कि इस साल होगा, इस महीने होगा, अगले महीने होगा, दशहरा पर होगा, दिवाली पर होगा, छठ पर होगा, कुछ समझ नहीं आ रहा। ऐसे में लोगों के सामने एकमात्र यही रास्ता है कि वो अनिश्चितकालीन धरना करें और रेलवे को मजबूर करें कि वो यहाँ से ट्रेन सेवा को बहाल करें। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर हूँ, आप देखते हैं दरभंगा शर्मा से एक भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय बिहार। राहुल मंडल और बिरजू ठाकुर का बहुत बहुत शुक्रिया।